नमस्क्राइब दोस्तों कैसे हैं आप आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल स्टक्मा के टोड़े पे दोस्तों एक निउज ने आज सब का ध्यान अपनी तरफ आकर शित किया है और वो है शॉर्ट सेलिंग के नए नियम सबसे पहले समझने कोशिश करते हैं शॉर्ट सेलिंग होती क्या है जो लोग फ्यूचर और उप्शिंस में काम करते हैं उनका एक टूल है कि अगर वो चाहें तो जिस कॉंट्रेक्ट में वो काम करना चाते हैं वो उसको पहले बेच के भी काम कर सकते है एक कॉंट्रेक्ट की इन दिनों मार्केट का माहौल खराब है लोग कोरोना वाइरस रे डरे हुए है एकोनोमिक क्रैश रे डरे हुए है लोगों को लग रहा है कि बैंकिंग सिस्टम में एक फ्लॉव है कुछ फिरेंशल बबल बस होने वाला है ऐसे सिट्विशन में लोगों को लगता है कि हम एकोटी के साथ-साथ फ्यूचरस में भी बहुत साई शॉर्ट सेलिंग करें और निचले सर पे वापस वादे काटके पैसा बनाएं इसे कहते हैं शॉर्ट सेलिंग इस पिस परसंट गिर रहा है इंडरसिंट बैंक को हमने देखा दिन में 25 परसंट गिरा 15 परसंट बड़ा तो इतनी जादा वोलेटालिटी के अंदर में बजार को समालना बहुत मुश्किल है और यह सेवी का दाइत्र बनता है सेवी का रोल बनता है कि वो बजार में इस बोलेटालिटी को थोड़ा सा कंट्रोल करे ताकि अंदाद उन बेचने वाले लोगों के उपर कुछ लगाम लगाई जाए अब भी देखते हैं कि शॉर्ट सेलिंग के नए नियम क्या है दोस्तो पहले समझते हैं कि सेवी ने पूरे F&O सेग्मेंट में जो नियम लगाया है शॉर्ट सेलिंग का वो कैसे लगाया है इसको समझने से पहले हमें समझना होगा MWPL को Market Wide Positional Limit यह क्या limit होती है दोस्तो एक समय पे जितना भी future की सबी scripts को मिला के जो open interest खड़ा होता है जो सौदे खड़े होते हैं square up नहीं होते हैं उनको कहा जाता है MWPL Market Wide Positional Limit उसकी जो तैर सीमा है जो पहले सी दिर्धारित है वो है 95% जैसे ही कोई stock अपनी MWPL को 95% hit करता है उसमें ban लग जाता है उसमें कोई further trading नहीं हो पाती है जब तक वो ban लगा रहता है जब तक वो MWPL वो positions कटके 80% पे नहीं आती अब सेभी ने क्या गिया सेभी ने इस MWPL limit को 95% से घटा के इसको 50% कर दिया दोस्तो ये जो नियम है उन stocks पे भी निर्धारीत रहेगा उन पे भी applicable रहेगा जिनोंने पिछले 5 दिन में 40% से ज़ादा की volatility होगी है दोस्तो दूसरा सवाल खाड़ा होता है कि F&O के कौन से stocks पे ये MWPL की limit तै होगी पहली category उन stocks की है जो stocks पिछले 5 trading sessions में 15% से ज़ादा volatile रहे दूसरी category उन stocks की है जो पिछले 5 trading sessions में 40% से ज़ादा की MWPL को hit कर चुके है मतलब उनकी जो positional limit थी market wide positional limit थी वो 40% को cross कर चुकी थी पिछले 5 trading sessions में ऐसे stocks बैंके अंडर में आएंगे दूसरो तीसरा बहुत important point है कि इस पे penalty क्या लगीगी अगर कोई आदमी MWPL को breach करने की कोशिश करता है कोई trader अगर अपनी positions बनाने की कोशिश करता है जिसमें MWPL हिट हो चुकी है तो कैसी penalty लगेगी तो जितनी भी extra positions आपने ली होंगी जिस trader ने extra MWPL को hit किया होगा जितनी extra positions आपने ली होंगी या तो total value का 1% या फिर 5000 रुपे प्रती lot प्रती दिन मतलब 5000 रुपे एक lot पे पर डे की हिसाब से अगर आपने दो दिन के लिए position sold की एक lot एक्स आ लिया है MWPL के against में तो आपका दो दिन की penalty 10,000 रुपे हो जाएगी ये क्यों बनाएगा इनियम क्योंकि बेवज़े लोग जो short selling करके profit करने की कोशिश करते है ये वो लोग बेवज़े बजार को नीचे ना लेके आए future and options का नजायस फाइदा ना उठाए इससे क्या होगा market की volatility घटेगी आपने देखा होगा India Wix इंदिनों में 72 को भी cross कर गया था जो half-lar 67 पे बहुत हाई है VIX क्या बताता है जो India Wix है that is the volatility index उतार चड़ाओ कितना आ सकता है कितना बजार volatile है आपने देखा होगा एक एक दिन में nifty 1,000 point गिर रही है 1,000 point की recovery दे रही है ऐसी सूर्त हालात में कोई भी investor इस बजार से परे हो जाएगा लोग डरेंगे लोग investment करने से डरेंगे तो लोग बजार से गाइब न हो investor बजार में रहे क्योंकि ये बजार सत्य का नहीं है ये बजार investment का है investment को बढ़ाने के लिए investors के confidence को वापस लाने के लिए नई नियम बनाए जा रहे है दूसर चोथा सवाल खड़ा होता है कि इसमें अभी हाल फिल कौन-कौन से सोक सिर्ट होने वाले है मेरे पास कुछ लिस्ट है जो आपके सामने पढ़ने की कोशिश करूँआ इन में सबसे पहला जो नाम आएगा हो NCC दूसर जिंडल सीलन पावर इंडिया बुल्स हाॉसिंग कैंडरा बैंक अदानी एंटरप्राइज़ पी एन बी सील अथोरिटी आफ इंडिया लिमिटिड सेल पी वी आर वोड़ा फोन आइडिया जस्ट डाइल एन येस बैंक और उसके इलावा दरजनों और शेयर होने वाले हैं जो इस MWPL के नए नियम से जो शॉर्ट सेलिंग के नए नियम के तहत में हिट होने वाले जिन पे बैंड लगने वाला है तो आप सोच समझ के पोजिशन्स बनाईगा क्योंकि अगर आपने आपके ब्रोकर से भी गलती होगी अगर आपको पोजिशन्स देने के लिए तो ब्रोकर तो पीछे हट जाएगा पैनल्टी आपको देनी होगी पांच हजार रुपे पर लोट पर ड़ए या एक परसंट आफ टोटल एक्स्रा पोजिशन्स बिल्ट अब बात करते हैं अगर हम इंडेक्स पे शॉर्ट सेलिंग का नियम कैसे अप्लिकेबल होगा जितने भी FIs हैं मूचल फंड वाले हैं या हैज फंड वाले हैं या बड़े इन्वेस्टर्स हैं जो बड़ी बड़ी पोजिशन्स शॉर्ट सेल करके बनाते हैं उनकी जो लिमिटेशन्स निर्धारीद की गई हैं वो 500 करोड की लिमिटेशन्स दी गई हैं बलब कोई भी बड़ा निवेश है कोई भी FI कोई भी मूचल फंड वाला 500 करोड से जादा की वेलू की शॉर्ट सेलिंग नहीं कर सकता और अगर वो 500 करोड के आसपास की शॉर्ट सेलिंग करना भी चाते हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ हैजिंग के लिए इस्तमाल होगी आपको 500 करोड का कैश एक्विटी एक्सपोजर आपके पास होना ही चाहिए एक्जांपल के तो कैश सेग्विट में मार्जिन को देख लेते हैं कैसे लगने वाला है जो शेर्स पिछले एक महीनी में किसी भी consecutive तीन दिन अगर 10% से जादा का उच्छाल या गिराव उसमें आया है तो आपको उसके लिए 20% कैश मार्जिन रखना ही होगा जो आपको मेंटेन करना होगा और मंडे से वो मार्जिन रखना होगी उसके बढ़के 40% हो जाएगी और 30 मार्ज के बाद वो पोजिशन और भी बढ़ सकती है तो आप अगर कैश में बनाने के लिए भी आपके पास मिनमम 20 से 30% मार्जिन होना ही चाहिए आपका ब्रूकर आपको मना कर सकता है क्योंकि उस पे भी पैनल्टी लगने की समावना है दोस्तों यह जो नया नियम है बहुत ही इंपॉर्टन है और इस कदम की मैं सरहाना करता हूँ क्योंकि मैंने इस बजार को बहुत सालों से देखा है अगर इस आपको नहीं रोका गया तो छोटे मजहोले निवेशक कभी बजार में आएंगे नहीं और जो ट्रेडर निवेशक बनने का सपना लेके इस बजार में आये थे पर आज किसी बज़े से वो ट्रेडर बनके रहा गई है जिनके लिए यह opportunity golden opportunity हो सकती है एक portfolio build करने के लिए हर को यह समझे कि इस समय जो बुद्धी मानी की बात है वो यह है कि आप अपने पास जो भी capital रखके बैठे हैं उसका 10-15% पैसा ज़रूर निवेश कीजिए और जैसे जैसे बजार में अगर fall आते भी हैं तो आप 10-10% की capital को phase wise उस अच्छे stocks में निवेश कर सकते हैं जिनको आपने अभी तक अपने पसिंद्धा list में रखा हुआ था अगर आपने अभी भी अपनी favorite list नहीं बनाई हैं तो blue chip companies, mid cap companies या nifty-fifty के जो भी बहतर share हैं जो आपको पसंद आते हैं, जिनके fundamentals आपको रुजाते हैं जिनका आपको, जिन पर आपको confidence है, आपको लगता है यह आपके portfolio का हिस्सा हो सकते थे या जिनको खरीदेने के आपने सपने देखे थे, आपके सपने पूरे होने का समय आ गया है shares में positions बनाने का समय है, आप portfolio बना सकते हैं, पर हाँ, अगर आप नियम नहीं follow करेंगे तो सेवी तो खड़ा ही है हमाई साथ, इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है, यह समय investment करने का है, सीखने का है, सीखिए और निवेश कीजिए, happy investing